नमस्कार दोस्तों, आपका एग्जाम फेवरेट चैनल में स्वागत है। और आज हमने आपके लिए लेकर आए हैं इतिहास के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस जो आपको एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेंगे और ऑलरेडी प्रीवियस ईयर के जो इम्पोर्टेंट एसएससी हो गई है ना, ऐसे एग्ज़ाम में वो आए हुए क्वेश्चन हैं जो आपको एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो आपको एग्ज़ाम में देखने के लिए मिल सकते हैं, बहुत काफ़ी संभावना है, ठीक है इसमें। तो दोस्तों आज के लिए मोटिवेशनल जो थॉट है हमारी वो ये है कि हमेशा छोटी-छोटी गलतियों से बचने की कोशिश किया करो, ठीक है। आज की जो हमारी थॉट है, हमेशा हमें छोटी-छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करना चाहिए, क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं पत्थरों से ठोकर खाता है। आज की जो मोटिवेशनल थॉट वो ये है, हमें छोटी, हमेशा छोटी-छोटी गलतियों से बचने की कोशिश किया करो, क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं पत्थरों से ठोकर खाता है। तो हमें अपनी लाइफ में छोटी-छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करना चाहिए, क्योंकि जो होता है इंसान वो बड़ी गलतियों से नहीं छोटे से पत्थर से ठोकर खा के सीख सकता है कि हमने कितनी बड़ी गलती की है, इसके एहसास हम कर सकते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर में। दोस्तों अब हम चलेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर में, ठीक है। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, तो दोस्तों और ध्यान रखिएगा, अगर से आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे वीडियो आसानी से मिल सके। अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन के ऊपर में। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ठीक है, हमारा जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वह है बक्सर की लड़ाई में, बक्सर की लड़ाई में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा, है ना, बक्सर की लड़ाई में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा, द्वारा किसके साथ लड़ी गई? बक्सर की लड़ाई ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किसके साथ में लड़ी गई? तो इसका हम इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं, मीर कासिम दिया है, सादत अली खान द्वितीय दिया है, अली वर्दी खान दिया है और सिराजुद्दौला दिया हुआ है, ठीक है। तो इसके लिए जो हमारे पास राइट आंसर होगा, बक्सर की लड़ाई और ईस्ट इंडिया कंपनी किसके साथ लड़ी, तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा हमारा, मीर कासिम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर में, मतलब इसकी थोड़ी सी और डिटेल्स भी हम जान लेते हैं, ठीक है। तो इसकी जो डिटेल्स की अगर से हम बात करें तो इसकी डिटेल्स में देख लेंगे हम। जो बक्सर की लड़ाई हुई थी वो कब हुई थी? बाईस अक्टूबर। कब हुई थी वो? बाईस अक्टूबर, ठीक है। वो कब हुई थी हमारी? बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को लड़ाई हुई थी। किसकी? बक्सर की लड़ाई। और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और मिस मीर कासिम के बीच में बंगाल के नवाब, है ना। तो ये जो लड़ाई हुई थी किसके किसके बीच में? British India, British East India company और किसके बीच में? मीर कासिम के बीच में। और कौन लड़े थे? तो बंगाल के नवाब। कौन? बंगाल के नवाब, ठीक है, बंगाल के नवाब और अवध के नवाब और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना के बीच में लड़ाई लड़ी गई थी, ठीक है। ये शाह आलम द्वितीय है ना, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना के बीच लड़ी गई थी, ठीक है, हमको इसको ध्यान रखना है। और एक इंपॉर्टेंट लाइन है इसमें कि इस लड़ाई में अंग्रेजों का नेतृत्व हेक्टर मुनरो ने किया था। हमको पूछ सकता है इसमें, है ना, इससे क्वेश्चन से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ सकता है हमको कि ये जो लड़ाई हुई थी हमारी बक्सर की लड़ाई, इस लड़ाई में अंग्रेजों का नेतृत्व किस, किसने किया था, तो हेक्टर मुनरो ने किया था, ठीक है, हेक्टर मुनरो ने किया था, ये हमको मालूम होना चाहिए, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर में। अब हम देख लेते हैं हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है निम्नलिखित, हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। और अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन इजी भी है और कंफ्यूजन वाला भी है, तो इसको हमको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना होगा कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा। इसके लिए जो दिए गए ऑप्शन है वो क्या-क्या दिए गए हम देख लेते हैं। तो इसके लिए जो दिए गए ऑप्शन है वो कौन-कौन से ऑप्शन है, तो वो है वुड्स डिस्पैच, सैडलर आयोग, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 और दिया गया है चौथा ऑप्शन रेलवे आयोग, ठीक है, रेलवे आयोग है ना। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा, हमारे भारतीय शिक्षा का जो मैग्ना कार्टा कहा जाता है वो किसको कहा जाता है, उसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, Wood's dispatch, option number A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसकी हम थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। तो अगर से हम इसकी डिटेल्स की अगर से बात करें तो sir Charles Wood British East India है ना, क्या sir Charles Wood British India East India company के नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष थे। कौन थे? Charles Wood British East India company के नियंत्रक बोर्ड के अध्यक्ष थे, ठीक है। उन्होंने मतलब किन्होंने, चार्ल्स वुड ने कब उन्नीस सौ चौवन में डालहौजी को एक प्रेषण भेजा था, ठीक है, एक संदेश भेजा था उन्होंने। उन्होंने सुझाव दिया था, उस संदेश में उन्होंने सुझाव दिया था कि प्राथमिक विद्यालयों के मातृ भाषा में पढ़ाई होना चाहिए, ठीक है, और उच्च विश्वविद्यालय में अंग्रेजी शिक्षा भी होनी चाहिए। इस, इसके लिए इसके वुड्स यानी मतलब इसी कारण से इसे क्या कहा जाता है, वुड्स डिस्पैच कहा जाता है, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम, ठीक है, वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम किस वायसराय के द्वारा, किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया था, ठीक है। इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो दिए हैं लॉर्ड लिटन, ठीक है, लॉर्ड मेयो, लॉर्ड डलहौजी और लॉर्ड हार्डिंग, ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसमें से इसके लिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा लॉर्ड लिटन, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसकी थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। अब हम अगर से डिटेल्स की बात करें इसकी, तो लॉर्ड लिटन ने, लॉर्ड लिटन सत्रह सौ कब, सत्रह सौ छियासी से अठारह सौ अस्सी के दौरान भारत के वायसराय थे। कौन? लॉर्ड लिटन। हमको इसको याद रखना है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। ये 1786 से 1880 के बीच में ये क्या थे? हमारे भारत के वायसराय थे। और 1876 से 1878 के अकाल को सही ढंग से, है ना, 1876 से 1878 के अकाल को सही ढंग से न संभाल पाने के लिए उनकी कड़ी आलोचना की गई थी। किनकी आलोचना की गई थी? लॉर्ड लिटन की आलोचना की गई थी, ठीक है। उन्होंने वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम, उन्होंने क्या, वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम 1878 को पारित किया था, ठीक है। कब पारित किया था इन्होंने? 1878 को पारित किया था, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो ये है, निम्नलिखित, ठीक है क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल के दौरान की गई थी? ऐसा कौन सा वायसराय है जो मतलब कार्यकाल में थे और उसके दौरान मतलब ड्यूटी पर थे वो, और उसके दौरान उनकी हत्या की गई थी, है ना। तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो दिए हैं क्या, Lord Mayo, Lord Lytton, Lord Dalhousie और लॉर्ड हार्डिंग, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो हमारे को करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर, इसके लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर लॉर्ड मेयो, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लॉर्ड मेयो, बोले तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं इसकी थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। अगर से हम इसकी डिटेल्स की बात करें तो इसमें लॉर्ड वायसराय भारत के एकमात्र, ठीक है, लॉर्ड वायसराय भारत के एकमात्र ऐसे वायसराय थे, एकमात्र ऐसे वायसराय थे जिनकी हत्या उनके कार्यकाल, कार्यकाल के दौरान हुई थी, है ना। और अठारह सौ, अठारह सौ बहत्तर में अंडमान द्वीप, अठारह सौ बहत्तर में अंडमान द्वीप के पोर्ट ब्लेयर में एक निरीक्षण यात्रा के दौरान के पठान ने, है ना, यानी जब उन्हें निरीक्षण यात्रा के दौरान मतलब निरीक्षण पर जब गए थे, कहाँ पर गए थे, पोर्ट ब्लेयर में जब गए थे, तो उनके दौरान उनकी हत्या कर दी। किसने की थी? पठान ने। <clears throat> किसने की थी हत्या? पठान ने, ठीक है। किसने की थी हत्या? हत्या पठान ने की थी। कहाँ पर? पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारे अगले क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो ये है, लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन किस लिए किया था? ये हमको मालूम होना चाहिए। लॉर्ड रिपन ने, ठीक है, लॉर्ड रिपन ने, लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन किस लिए किया था, ये हमको मालूम होना चाहिए। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं आतंकवाद तथा राष्ट्र विरोधी गतिविधियों को रोकने के लिए, ठीक है, है ना, और भारत में शिक्षा सुधार के लिए, उच्च न्यायपालिका में भारतीय न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए, और उपरोक्त मतलब नॉन ऑफ this, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, हमको मालूम होना चाहिए। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा भारत में शिक्षा सुधार के लिए। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? भारत में शिक्षा सुधार के लिए, मतलब इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अब हम इसकी थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। और अगर डिटेल्स की बात करें हम तो इसमें भारत में जो शिक्षा सुधार के लिए जो डिटेल्स है वो ये है, लॉर्ड रिपन ने, लॉर्ड रिपन ने तीन फरवरी अठारह सौ बयासी को सर विलियम बेंटिक हंटर की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग का गठन किया था, है ना। किसकी अध्यक्षता में? सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में, ठीक है। विलियम हंटर वायसराय की कार्यकारी परिषद के सदस्य थे, है ना। कौन थे? William Hunter. इस आयोग ने भारत में शिक्षा सुधार के लिए प्रारंभिक शिक्षा व उच्च शिक्षा में सुधार के लिए कई महत्वपूर्ण सुझाव दिए, ठीक है। अब हम चलेंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो यह है कि भारतीय टंकन, ये प मिस्टेक हो गया यहाँ पे, ठीक है, ए बोलना चाहिए इसको, एंड है ना, ए, ठीक है। हम्म। तो भारतीय, भारतीय टंकन और कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने पारित किया था? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर, लॉर्ड मिंटो, हार्डिंग, कर्जन और डफरिन, ठीक है। तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने, टंकन और कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने पारित किया था, वो किसने किया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? कर्जन। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कागजी मुद्रा जो अधिनियम किसने पारित किया था, किस वायसराय ने, तो वो किया था किसने? लॉर्ड कर्जन ने। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम की दृष्टि से इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब हम इसकी थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। अगर से हम इसकी डिटेल्स की बात करें तो जनवरी, कब? जनवरी अठारह सौ निन्यानवे में लॉर्ड कर्जन को भारत का वायसराय नियुक्त किया गया था। कब किया गया था? अठारह सौ जनवरी अठारह सौ निन्यानवे में। उन्होंने भारत टंकन व कागजी मुद्रा अधिनियम कब पारित किया था? अठारह सौ निन्यानवे में, ठीक है। और भारत को स्वर्ण मानक की, मतलब भारत में स्वर्ण मानक की, भारत में स्वर्ण मानक की शुरुआत की थी, किन्होंने की थी? लॉर्ड कर्जन ने, ठीक है। अब हम देख, हम चल जाते हैं अब अगले क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो ये है, निम्नलिखित में से किसे मराठा मैकियावेली कहा जाता है, है ना। तो इसके लिए जो दिए गए ऑप्शन है वो ये है, मैकियावेली, मराठा मैकियावेली कहा जाता है, किसे कहा जाता है? ऑप्शन दिए गए हैं नाना फडणवीस, बालाजी विश्वनाथ, नारायण राव, नारायण राव, बाजीराव और संभाजी, है ना। इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो अब इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नानाजी फडणवीस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका मतलब ये है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मतलब इसका ये होगा कि मराठा मैका मैकियावेली किसे कहा जाता था? नानाजी, नाना फडणवीस जी को कहा जाता था, ठीक है। अब हम इसकी थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। अगर से हम इसके डिटेल्स की बात करें तो पेशवा शासन के दौरान, किसके दौरान? पेशवा शासन के दौरान नाना फडणवीस मराठा साम्राज्य के प्रभावशाली मंत्री एवं क्या थे? कूटनीतिज्ञ थे, है ना। और यूरोपीय द्वारा उन्हें क्या कहा जाता था? यूरोपीय के द्वारा द्वारा कहा गया है। किसके द्वारा कहा गया है? यूरोपीय के द्वारा कहा गया है मराठा मैकियावेली। किससे कहा गया है? नाना जी, नाना फडणवीस जी को कहा गया है, ठीक है। किसके द्वारा? यूरोपियों के द्वारा। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लाइन दी गई है, सुप्रसिद्ध इताव इतालवी कुटी कूटनीतिज्ञ निकोलो मैकियावेली पर आधारित नाम कहा जाता था। और नेक्स्ट लाइन है, ब्रिटिश साम्राज्य की बढ़ती हुई शक्ति के दौरान भी उन्होंने मराठा साम्राज्य को सुरक्षित रखा था। किन्होंने? नाना फडणवीस जी ने, ठीक है। अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो ये है कि श्रीरंगपट्टनम श्रीरंगपट्टनम की संधि का संबंध किस युद्ध से, मतलब किस युद्ध से श्रीरंगपट्टनम की संधि का संबंध है, रिलेशन है, वो हमको बताना है। इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो चार ऑप्शन दिए हैं। तो ये पहला ऑप्शन है द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, और चौथा जो ऑप्शन है वो है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। ऐसे चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? हम्म अरे यार, हम्म इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ये हो जाएगा हमारा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, है ना, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तृतीय, हम तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसकी हम थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। अगर से हम इसकी डिटेल्स की बात करें तो तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, कौन सा युद्ध? तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद 18 मार्च 1772 को श्रीरंगपट्टनम की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है। कब किए गए थे? 18 मार्च 1772 को। इस संधि पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से लॉर्ड कॉर्नवालिस और हैदराबाद के निजाम का प्रतिनिधि, मराठा साम्राज्य के प्रतिनिधि और मैसूर शासक टीपू सुल्तान ने हस्ताक्षर किए थे। किन किन ने किए थे हस्ताक्षर इस पे किए थे? लॉर्ड मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से लॉर्ड कॉर्नवालिस जी ने, ठीक है। किन्होंने? लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, ओके, लॉर्ड कॉर्नवालिस, हैदराबाद के निजाम का प्रतिनिधि और मराठा साम्राज्य के प्रतिनिधि और कौन? मैसूर शासक टीपू सुल्तान ने हस्ताक्षर किए थे। ओके, अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो यह है, पूना पूना समझौते के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? आप दोस्तों इसका कमेंट्स बॉक्स में इसका कमेंट करके इसका आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन दिए गए हैं वो ये है, इसके लिए जो ऑप्शन है क्या क्या है, हम्म, इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है, यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और आम्बेडकर के बीच हुआ। इसके वन इस नेक्स्ट ऑप्शन है, इसके तहत वंचित वर्ग ने संयुक्त मतदाता समूह में रहने का फैसला किया, ठीक है, ये जवाहरलाल नेहरू और आम्बेडकर के बीच, ठीक है। और थर्ड जो ऑप्शन है वो है प्रांतीय विधानपालिकाओं के में वंचित वर्ग को सीटें आरक्षित की गई, ठीक है। और जो फोर्थ ऑप्शन है, इसके द्वारा सिविल सेवाओं में वंचित वर्ग को समुचित प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया, ठीक है। तो <clears throat> इसके अगर से हम करेक्ट आंसर की बात करें, ठीक है, इस, इस क्वेश्चन के हम करेक्ट आंसर की बात करें तो इसके लिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मतलब पुणे समझौते में जो कथन, कथन जो असत्य है वो ये था कि यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और आम्बेडकर के बीच में नहीं हुआ था, ठीक है, ये हमको मालूम होना चाहिए। अब हम इसकी थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं जिससे आप समझ सकते हैं, ठीक है। अगर से हम इसकी डिटेल्स की बात करें तो यह इसमें जो ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है, यह समझौता, ठीक है, यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और आम्बेडकर के बीच हुआ था, ये इसका गलत कथन है, ठीक है। तो इसका जो सत्य कथन हो, क्या होगा, महात्मा गांधी, ठीक है, महात्मा गांधी और किसके बीच में हुआ था, भीमराव अंबेडकर के बीच में हुआ था। क्या हुआ था, पूना समझौता, ये हमको याद रखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन के हिसाब से जो आंसर दिया गया है किसके हिसाब से, ये क्वेश्चन के हिसाब से है, ठीक है। लेकिन इसका, इसका जो करेक्ट आंसर है वो ये वाला हो जाएगा। कौन सा वाला हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ये वाला, ठीक है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, हाँ नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, हम्म, ओके, महाड सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? इसके लिए जो दिए गए ऑप्शन है महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, आचार्य विनोबा भावे और गंगाधर तिलक जी, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक जी। तो इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा हमारा, ओके, इस क्वेश्चन के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, भीमराव अंबेडकर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। महाड सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था, भीमराव अंबेडकर जी ने किया था, ठीक है। अब हम इसकी थोड़ी सी डिटेल्स चेक कर लेते हैं, ठीक है, ओके। तो इसकी जो डिटेल्स की अगर से हम बात करें तो महाड सत्याग्रह, ठीक है, महाड सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था, भीमराव अंबेडकर ने किया था। और कब किया था बोले तो वो कब किया था, 20 मार्च 1927 को। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना। कब किया था, 20 मार्च 1927 को किया था। किसका, महाड सत्याग्रह का नेतृत्व किया था, ठीक है। यह सत्याग्रह महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में महाद नामक स्थान पर किया गया था, इसलिए इसका नाम महाड सत्याग्रह रखा गया, ठीक है, इसलिए मतलब इसीलिए इसे महाड सत्याग्रह कहा जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आपको यह हमारा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो अगर से मेरी वीडियो ऐसी ही वीडियो मैं रेगुलरली बनाऊंगा, अगर से मेरे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो दोस्तों मेरे चैनल एग्जाम फेवरेट को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने ढेर सारे दोस्तों को शेयर कीजिएगा।